Friends, welcome back in Anjeev Singh academy. तो चलिए देखते हैं, एक नया सर्कुलर आया है क्लास ट्वेल्थ रिजल्ट को लेके। एक बिग अपडेट है आप सभी के लिए। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्कुलर आया हुआ है। सबसे पहला सर्कुलर देखते हैं और ये सर्कुलर क्या है, ज़रा सा इस सर्कुलर को देख लें एक बार। तो सर्कुलर कह रहा है आपको extension of last date for verification of class 10 data and launching of class 11 data uploading facility for class twelfth examination 2021 24/6/2021। तो 24 तारीख के डेट में एक नया सर्कुलर आ गया जहां पे लास्ट डेट का वेरीफ जो अभी आया था कि टेंथ क्लास के डेटा को वेरीफाई करना था। एक्चुअली इसके अंदर क्या देखने को मिल रहा था कि कई जगह पे टेंथ क्लास के डेटा में मिसमैच थे, या तो सीबीएसई से बच्चा था और उसका रोल नंबर में कहीं या उसके इन्फॉर्मेशन में आइदर नेम फादर्स नेम में मिसमैचिंग हो रही थी, या जो दूसरा था वो बच्चा अदर बोर्ड से रहा होगा तो वो आपको मिसमैच डेटा के रूप में दिखाया जा रहा था और वहाँ आपसे एडिट करने के लिए कहा गया था। अगर आप उस पोर्टल पे जाएंगे जो हमारा टेबलेशन पोर्टल था, जहाँ पे सीबीएसई ने एक पोर्टल बना रखा है जहाँ पे आप सारे डेटा को देख सकते हैं कि भाई क्या-क्या, मतलब स्टेप बाय स्टेप क्या-क्या काम है, तो वहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया गया था। अब देखते हैं ज़रा इस सर्कुलर के अंदर क्या है। 24 जून 2021 को सर्कुलर निकाला गया है और आप ये देख सकते हो ये आपका सर्कुलर है और यहाँ पे दिया हुआ है Extension of Last Date. क्या लिखा हुआ है सर्कुलर में आप देख सकते हैं, extension of last date of tenth data, okay, and as well as यहाँ पे आपको कह रहा है कि launching of class 11 data uploading facility for class twelfth examination, मतलब आपको क्लास 11 के डेटा को अपलोड करने की भी फैसिलिटी यहाँ पे लॉन्च की जा रही है। Policy for tabulations of marks for class twelfth board examination dated 17 June 2021। तो द स्कूल में note the following extension of last date. यहाँ पे दो नोटिफिकेशन आपके लिए आया हुआ है और दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला extension of last date for verification of class 10 data. जैसे कि लोगों का रिक्वेस्ट गया है सीबीएसई के पास कि काफ़ी कुछ प्रॉब्लम हो रही है, अभी डेटा अपडेट नहीं हो पाया है, तो इसमें डिफ़िकल्टी हो रही है इस पेंडेमिक टाइम में। तो इस पेंडेमिक टाइम के सिचुएशंस को देखते हुए सीबीएसई ने क्या किया है, इसके लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है और 28 जून मंडे तक का आपको लास्ट डेट मिल गया शाम के 5 बजे तक। इस बीच में आप कोशिश कीजिए कि आपके डेटा को कंप्लीट कर लिया जाए। अगर फिर भी आपका डेटा कंप्लीट नहीं हो पा रहा है तो कोई नया एक्सटेंशन की बात यहाँ पे देख लीजिए कि नो फर्दर एक्सटेंशंस की बात हो रही है। मतलब सीबीएसई क्लियरली कह रही है कि हम कोई फर्दर एक्सटेंशन अभी नहीं करेंगे इसके ऊपर, तो प्लीज़ आप अपने डेटा को पहले से अपडेट कर लीजिए। दूसरा इन्होंने सर नोटिफिकेशन दिया है commencement of class 11 data upload facility. तो क्लास 11 का जो डेटा है आप लोगों ने तैयार कर ही लिया होगा, मैंने पीछे भी आपको बताया था कि वो एक्सेल सीट मैंने अवेलेबल कराई थी जिसकी मदद से आप वो डेटा वेरी बना सकते हैं। तो यहाँ पे क्लास 11 डेटा अपलोड की फैसिलिटी आपको मिल जाएगी। The online facility for entry and upload of class 11 marks will start effect from twenty fifth ट्वेंटी फिफ्थ से आफ्टर टू पी एम, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ जून, यानी कि कल, कल दो बजे के बाद से आपको ये फैसिलिटी मिल जाएगी कि आप क्लास एलेवेंथ के डेटा को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। बाद में आपको मॉडरेशन की भी मिलेगी फैसिलिटी, ऐसा नहीं कि ये डेटा फाइनल डेटा होगा, ठीक है। तो इनको आपको नोट करना है। और ये सर्कुलर आपको किसने दिया है? ये सर्कुलर आपको दिया है डॉक्टर संयम भारद्वाज ने, controller of examination, copy to web admin for uploading on the website. तो ये सारे सर्कुलर थ्रू वेबसाइट आपको दिए जा रहे हैं, तो इसके बारे में जानना है। और अब आपको चेक कर लेना है कि ये जो लास्ट डेट है ट्वेंटी एट एट वाला, ये हमारा ट्वेंटी एट वाला डेट, डेट फॉलो हो रहा है कि नहीं। तो आइए ज़रा सा मैं उस पोर्टल पे चलता हूँ और उस पोर्टल को भी हम चेक कर लेते हैं कि क्या उस पोर्टल पे यही चीज़ हमें देखने को मिल रहा है। तो एक बार आते हैं, चेक करते हैं हम पोर्टल को। तो हमारा ये पोर्टल यहाँ पे खुला हुआ है। तो ये देखिए, इस portal CBSE comprehensive result tabulation portal for class twelfth, और आप देख सकते हैं इंटरनल ग्रेड्स अपलोड की डेट तो तीस जून तक था ही, प्रैक्टिकल्स का डेट भी शायद लगता है यहाँ पे, अभी यहाँ पे अपडेशन नहीं हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे अभी डेट अपडेट करके नहीं दिया गया है, लेकिन सर्कुलर में आ गया है। तो हो सकता है कि कल तक ये भी अपलोड हो जाएगा, क्योंकि सर्कुलर लेट इवनिंग आई है, तो अभी इसमें करेक्शंस नहीं हो पाया, तो ये भी हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद हुआ होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना पूरा ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you, bye bye, take care.